इस कोरोना काल में वैक्षिन की इतनी चर्चा हो रही है, तो आपका ये बैक्ग्राउंड होने के काण उसमें भी रूची लेकर के पढ़ाई वड़ाई करते हो कि छोड़ दिया? सर, अभी तो सर ध्यान ट्रेनिंग पे है सर. मुझे खेलना बहुत पसंद है सर, मुझे खेलना बहुत पसंद है सर, मुजिक में इंट्रेस्टेड हूं सर. मुजिक? जी सर. तो कहां बायो टेक्नोलोजी, कहां ब्यूजिक, और कहां ये पुलिसिंग? सर, हमारी होबी जी पुलिसिंग जैसे जो टफ और दिमानिंग काम में एक प्रकार से बहुत मदद भी कर सकती है, और संगीत है तो बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है. जी सर. देकि अनोज मैं आपको आपके आने वाले जीवन और केरियर के लिए बढ़ाई देता हूँ, आप हर्याना के रहने वाले हैं और आप केरल केर्डर में काम करेंगे, आपने आईटी से सिख्षा की और सिविल सर्वीस में हुमेनिटीज को चुना, आप ऐसी सिवा में हैं ज कठोर मानी जाती है, और आपको संगीत से भी प्रेम है, पहली नजर में ये विरोधाबास लग सकते हैं, लेकिन ये आपकी बहुत बड़ी ताकत भी बन सकते हैं, आपने इस ताकत को आप पुलिस से वा में बहतल लेडर्शिप देने के लिए काम में लाएंगे, यही मेरी पामना है, धन्यवाज से, जहिन से, धन्यवाज श्रीमान, अब मैं अनुरोध करूंगी अपने साती प्रशिक्ष्य अधिकारी श्री रोहन जगदीश से, कि वो अपना परिच्चे दे और अपना आपके साथ बार्तलाब शुरू करें, जहिन श्रीमान, मेरा नाम रोहन ज बैंगलोर का मूल निवासी हूँ, और मैं बैंगलोर विश्व विद्यालाए का यूनिवर्श्री लौ कॉलेचे लौ डिग्री कसनातक हूँ, मेरा पहला प्रतम पसंद भारतिया पोलीस सेवा था, इसके मुक्यकारण मेरा पिताजी थे, उन्होंने करनाट का पोलीस, करना का चुना हूँ, जैन श्रीमान, रोहन जी आप बंगलोर के हैं, हिंदी भी काफी सिख ली हैं, और एक लोग ग्रेजुएट भी हैं, आपने पोलिटिक्स और इंटरनेशनल रिलेशन्स को भी अध्यान किया है, इस ज्यान का आप आज की पुलीस व्यवस्था में क्या रोल कि मैं हिंदी सीखा है, तो मैं इसके लिए बहुत ट्रेनिंग के लिए आप आ रही हूँ, और मैं पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशन सीखते वक्त मैं दुनिया अभी बहुत शोटे लग रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन के द्वारा, तो इसलिए हम हर तरे पोल इसलिए हैं बट इंटरनेशनल भी है, तो इस नौलिट से रिलेशन रखना और अन्या क्राइम्स को सॉल्फ करना, इंटरनेशनल, क्रॉस बोर्डर, टेरिज्म, नक्सिलिज्म और ड्रक्स का मामले में सॉल्फ करना उप्योग होता है, श्रीमान. हम अक्सर पुलिस अकडेमी में मुश्किल फिजिकल ट्रेनिंग के बारे में सुना करते हैं, आपको जो ट्रेनिंग मिली, आपको क्या लगता है, क्योंकि आपने अपने पिता जी को देखा है, जिन्दगी पूरी आपकी ये पुलिस बेड़े के बीच में ही बीती है, लेक की दिखती होगी, और आप पिता जी कंपरिजन करते होंगे, कि उनके जमाने में ट्रेनिंग कैसी होती थी, आपके जमाने में कैसी होती है, तो आपके दोनों के बीच में थोड़ी भीड़न भी होती होगी. सर, मेरे पिता जी मेरा रोल मोडल भी है, और उन्होंने करनाटका पॉलिस में सब इंस्पेक्टर के रूप में जॉइन किया थे, और सेथी साल के बाद वो SP के रांक में रिटायर भी हो चुका है, सर. तो जब मैं अकाड़मी पहुंच आता, उन्होंने बोला था कि पोलिस ट्रेनिंग बहुत कटिन होता है और बहुत मेनत करना पड़ेगा, तो मैं आते हैं अंदर एक माइकल अंजलो का एक वाक्या लिका है, सर. उसमें बोला है, हम सब के अंदर एक स्टाचू अल्रीड है, एक शिल्प है. हम अकाड़मी के दुआर उस शिल्प को एक स्टोन से निकालना पड़ता है. ऐसे ही हमारा निर्देशक, सर और हमारा सब फाकुल्टी हमको ट्रेन कर करके हमारा अत्या बहतरी शिल्प बनाया है, तो हम इस शिल्प लेके हमारा देश को सेवा करेंगे, सर. अचाहिए इस ट्रेनिंग को और बहतर करने के लिए क्या करना चाहिए? कोई सुजाव है मन में? अब हमारा निर्देशक आने के बाद और सब चेंजड़ हो चुका है, और हमारे सोच रखकर ही ट्रेनिंग कर रहा है और हमको इंटनाशनल स्टैंडर्स पर ट्रेनिंग कर रहा है तो मैं बहत कुछ हूँ इस ट्रेनिंग से. रोवन जी मुझे बताया गया है कि आप अच्छे स्वीमर है और आपने अकडेमी के पुराने सारे रेकॉर्ड भी तोड़ दिये हैं जाइर है आप आजकल ओलेंपिक्स में भारत के खिलाडियों के अच्छे प्रोदर्शन को भी बराबर फॉलो कर रहे होंगे आने वाले समय में पुलीस सेवा से बैथर एथ्लिट्स निकालने के लिए या फिर पुलीस के फिटनेस बल को सुधारने के लिए आपके मन में कुछ विचार आता है कि आज आप देखते होंगे कि इसके बाद पुलीस का जरा बैठना उटना चलना सब जरा कुछ अलगी ने जराता है आपको क्या लगता है सर अकैडमी में हमको फिटनेस का एक बहुत ध्यान दे जाता है सर तो इसलिए मेरा सोच है कि हम यहां समय बिताने के बाद एक फिटनेस का एक सिर्फ ट्रेनिंग में ही नहीं सर बट हमारा जिंदगी में एक पार्ट हो जाते सर अब भी भी मेरे को शायद क्लास नहीं है तो और जब हम जिल्ला पहुंचेगे हमारा साथी अधिकारी और हमारा साथ काम करने वाला पॉलीस अधिकारे को भी इस बारे में बोलके उनको भी स्ट्रेस मैनेजमेंट और हेल्थ के मैनेजमेंट और उनके तब्यत को कैसा टीक रखने का इनका जानकारे भी देके हम सिर्फ आपके फिटनेस ही नहीं, बट सबको फिटनेस करके पूरा इंडिया को फिट रखने का कोशिश करना है, श्रीमान. चलिए रोईन जी, मुझे आपसे बात करके अच्छा लगा, फिटनेस और प्रोफेशनलिजम हमारे पूलीस की एक बहुत बड़ी ज़रुत है, और मुझे लगता है कि आप जैसे उत्साई उवा इन रिफॉर्म्स को और आसानी से पूलीस सिस्टिम में लागू कर सकते हैं, यू आप फिट रहने के लिए प्रेजित होंगे, मेरी आपको बहुत सुबकामना है, जहिन श्रीमान, इसी श्रंकला को बढ़ाते हुए, अब मैं आम अंत्रत करती हूँ, श्री गौरव राम प्रवेश राय को, कि वहे आपके समक्ष अपना परिचे रखे और समवाद करे जहिन सर, मेरा नाम गौरव राय है, मैं महराशा के अमरावती जिले का निवासी हूँ, और मुझे 36 काडर आवंटित हुआ है, मैंने College of Engineering पूने से Civil Engineering की है, और इंडियन पुलिस सर्विस से पूर्फ, मैं इंडियन रेलवेश में कारियरत था गौरव जी मुझे बताया गया ति आप तो सत्रंज की खेलाडी है, बहुत अच्छा खिलते हैं बोलते हैं सत्रंज जी सर अच्छा शाव और मात के इस खेल में ये भी तैय हैं कि आपको जीतना ही जीतना है वैसे आपने सोचा कभी कि अपराधियों को काबू करने में आपका शत्रंज का घ्यान क्या काम आ सकता है ये सर मैं क्योंकि शत्रंज खेलता हूं तो मैं हमेशा इसी तरीके से सोचता हूं मुझे जैसे 36 काडर अलोट हुआ है और वहां पर लेफ्ट विंग एक्स्रेमिजम उपर में है मावाथ तो उसमें सर मुझे हमेशे यही लगता है कि शत्रंज में दो चीज होती एक स्ट्रेजी और एक टैक्टिक्स तो हमेशा अपनी फोर्स पे और पॉलिसी में ऐसी स्ट्रेजी हो जो उनको टैकल कर सके हैं और अपरेशन के तुरू हम ऐसे टैक्टिक्स का इसतमाल करें जो की हमें टेनिंग अकैडमे में भी सिखाया गया है इस तरीके से operations करें कि हमारी कम से कम losses हो और हम जादा से जादा इन लोगों पर attack करके इनको रोग सके गरोजी आपने बताया कि आपका कैडर 36 गर्रोट हुआ है और वहाँ की स्थिती के विशे में आपने उलेक किया अपने इसके लिए जब अमरावती में थे तो आपको उसका कोई अनुभव है क्या कुछ स्कूल लाइफ में कॉलेज लाइफ में क्योंकि एक शित्र ऐसा है जहां इन चीजों के भी बहुत ज़ोरत पड़ती है कि यह सर भाईती सरकार की जो दो तरफा रण नीती विकास की और security point of view से तो क्योंकि सर मैं कॉलेज में था तो मैं civil engineer हूँ तो मैं यह समझता हूँ कि मैं नक्सल लेफ्ट विंग extremism को खतम करने के लिए विकास ही एक रास्ता है और विकास के लिए सबसे पहले अगर हम सोचे तो माने दिमाग में rail rail road railways घर basic civil facilities आती है तो मैं यह समझता हूँ कि अगर मैं civil engineer हूँ तो मैं अपने इस knowledge का अच्छे से उपयोग कर पाऊंगा 36 करण में आप गडची रोली विशेक में भी काफी कुछ स्टडी करते होंगे महराष्ट के हैं तो यह सर उसके बार में भी मालूम है पड़ा है गरोजी आप जैसे युवा अपसरों पर बहुत बड़ी आज जन्जातिय क्षेत्रों में विकास और विश्वास के नए सेतु बनाये जा रहे हैं मुझे विश्वास है कि आप जैसी युवा लिडर्शिप इस काम को तेजी से आगे बढ़ाएगी मेरी आपको बहुत शुपकामना है धन्यवाद सर, जैन श्रीमान आपका बहुत धन्यवाद, अब मैं आम अंत्रित करना जाओंगी सूश्री रंजीता शर्मा को कि वह आपके समख्ष अपना परिच्चे रखें और अपने विचार व्यक्त करें जैन सर, मेरा नाम रंजीता है, मैं हर्याना से हूँ और मुझे राजस्तान कार्डर अलोकेट हुआ है सर, मेरी डिस्ट्रिक्ट प्राक्टिकल ट्रेनिंग के दौरान शुरुवात में ही एक अती विशम लॉइन ओर सिचुएशन का जिले में सामना करना पड़ा सर, इस दौरान मुझे सैयम के, स्पेशली पुलिस फोर्सेज में सैयम के महत्वका ग्यान हुआ सर, क्यूंकि लगबग सभी तरह के आंतरिक सुरक्षा के मामले हो, या लॉइन ओर्डर की सिचुएशन हो वहाँ पर हम अपने ही देश की नागरिकों का सामना कर रहे होते हैं और इस परिस्तिती में ये जरूरी हो जाता है ति आवश्यक है कि हम सैयम बढ़ते हैं और जैसा कि सर, हमारी अकादमी में भी काफी जगे हम ये पढ़ते हैं कि सरदार पटेल जिने आईपेस प्रोबेशनर्स और आईपेस अधिकारियों को संबोदित करते हुए कहा था कि अगर कोई जिस शर्ण एक पुलिस अधिकारी अपना सैयम खो देता है उसी शर्ण वो एक पुलिस अधिकारी नहीं रहता तो सर और इस ट्रेनिंग के दोरान सर चाहे वो अकादमी में हो या चाहे वो जिले की जो विवारिक प्रशिक्षन था उसकी दोरान हो ये लगातार हैसास होता रहा कि जो पुलिस के आदर्श हैं जो मूले हैं जैसे कि धैरे हो सैयम हो या साहस हो उसका सर मुझे लगातार अभास होता रहा रंजीता जी आपने ट्रेनिंग के दोरान जो भी उफलब्दिय हासिल की है उनके लिए आपको बहुत बढ़ाई और अभी अतुल जी आपका वरन भी कर रहे थे आपके बारे पड़ और सुन रहा था तो लगा कि आपने हर जगह अपना सिक्का जमाया है आपने जो कुछ भी हासिल किया है उसे आपके घर गाव और अडोस परोस में अब बेटियों को लेकर बड़लाव दिखता है या नहीं क्या अनुभव आता है सर पृत्म धेनेवाद सर सर आसपास जो परिवार है परिवार गण है, मित्र गण है, समाज है सर हमारे जैसी सेलेक्शन के बाद में पता चला कि सेलेक्शन हुआ है तो विभिन वर्गों से सर कॉल जाए कि आप आईए और हमारे यहां बच्चों से बाचीत कीजे और उसमें विशेशता सर जो गर्ड चाइल्ड था सर उस पर फोकस रहा कि आप उन से बात कीजे क्योंकि आप एक मोटिवेशन एक रोल मॉडल की तरह आर्ट कर सकते हैं सर यही अनुभव मेरा जिले में भी रहा वहां पर भी काफी बार ऐसा अफसर आया जहां पर मुझे बुलाया गया कि मैं विशेशता हा महिला स्टूटिंट से बात करके उनको मोटिवेट करूँ उनको इंस्पायर करूँ और कही न कहीं सर यह जो वर्दी है इसमें एक आइडेंटिटी एक पहचान तो मिलती है और एक जिमेदारी और एक चुनौती का भी हैसास होता है और अगर एक महिला को वर्दी में देखते हैं और इससे उनको कही न कहीं थोड़ा भी मूटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलता है सर यह मेरे लिए असली उपलब्दी रहेगी रंजिता जी आपकी योग में भी भहुत रूची है आपने जो पढ़ाई की उसे लगता है कि आप प्रत्रकाज़त का खेतर में आगे बढ़ना चाहती थी तो फिर इस रास्ते में आप कैसे पहुँच गई सर यहाँ पर भी एक कहानी है सर मुझे लगता है कि मैंने निजी शेतर में काम किया है इससे पहले लगबग आटना साल परन्तु सर मैं कुछ ऐसा ऐसा एक काम करना चाहती थी जिसका असर मुझे तुरंद और तुरंद देखने को मिल सके और समाज के करीब से मैं समाज के लिए काम कर सकूँ सर क्योंकि निजी शेतर में आप आपका दायरा बहुत सीमित रहता है तो वहाँ पर उसका वो व्यापक तरीके से आप अपनी चाप नहीं छोड़ सकते हैं तो प्रिशास्निक सेवा हो या पुलिस सेवा हो सर या आपको ये मौका देती है और जहां तक वर्दी का सवाल है सर इसमित मुझे ये बेहद ही जिम्मेदारी और सम्मान की बात है कि मुझे भारती पुलिस सेवा का हिस्सा होने का अफसर मिला है हज़र हज़ी ज़ी आपने अपने लिए कोई ऐसा लगस्त है किया है जो आप देश की पुलिस विवस्ता को बहतर बनाने लिए जरूर अमल में लाना चाहेगी सर पुलिस को मुझे याद है सर पिछले दफ़ा जब आपका ये इंटराक्शन हुआ था तो आपने कहा था जहां पुलिस की बात आती है वहाँ पर डंडा बल इसके प्रयोकी बात आती है तो सर अगर मैं फील्ड में जाकर पुलिस की छवी को सुधारने उसको बहतर करने उसमें किसी भी प्रकार का अगर योगदान दे पाऊंगी पुलिस को एकसेसिबल बनाने के लिए पुलिस स्टेशन को एकसेसिबल बनाने के लिए ओवरॉल जो इमेज है पुलिस की अगर उसको ज़रा भी इंप्रूफ करने में अगर मेरा योगदान रहाज सर वो मेरे लिए बड़ी उपलबती रहेगी और मेरा लक्ष भी रहेगा रंजिता जी जो मैंने आपकी विश्वे में जाना सुना आपको एक मैं ऐसे ही अड़वाई देना चाहूँगा कि अपनी और वो अपनी ड्यूटी से जूड़ा हुआ नहीं है आपको जहां भी ड्यूटी का अउसर मिले सब्ताह में एक घंटा किसी ने किसी गर्ल स्कूल में जाकर के उन बच्चियों से ऐसे ही गपसप कीजिए ये जिवन भर इसक्रम को बनाए रखिए